हाई अब्रिवान वेलकम बैक तो मैं चैनल स्टाइल विद पैशन मैं हूँ आपकी स्वाती एंड उस कमरे की सफाई के बाद यह वाले जो बाजु वाला रूम है एंड हॉल है उसकी सफाई बची होई थी तो पंके साफ करने की जो डूटी है मैंने हमेरे हजबन को लगा दी क्योंकि क्या बोलते हैं तूल मिट्टी से मेरे को जोड़ी अलर्जी है तो इन्हों नहीं किया तो सारा एटूजर जैसे हम लोगों ने मास्टर बेडरूम की सफाई करी थी वैसे ही इसकी भी कर दी और अब बहुत अच्छी तरह क्लेरिंग हुई और मुझसे अकेले तो हो दूसरे की हेल्प नहीं करोगे तो इस वेरी डिफिकल्ट तो मैनेज एवरिटिंग तो एक दूसरे की हेल्प करना भी बहुत ज़रूरी है और उसके बाद इस नेक्स डे तो हम लोग खाना बनाने के लिए आय थे दोनों मिलके तो इन्होंने बोला की ठीके चलो मैं प्यास काट देता हूँ हाथ से काटना तो मुश्किल है लेकिन कटर में काटना तो इजी है तो जब भी मैं प्यास छिलके बिलके निकालती है कुछ हमेशा आ जाते हैं और मतलब इस सीजन में पहले नहीं अभी तो क्योंकि ऑफिस भी इनके ओफिस को भी क्लोज कर रखा है क्योंक अब कर रहे हूं रेसिपी बाता रहे हूं तो अभी डाइट में एवरी देट में मतलब मैंने जैसे आपने अगर मेरे पहले वीडियो भी देखे हूँगे एवरी दे मौनिंग में हमारा जो भी टिफन ब्रेकफास रहता था अंडा तो पका रहता था और अभी तो कंपल सर भी बहुत जरूरी है तो ब्रेक्वास्ट में आज जादा कुछ नहीं किया और क्या बुलते हैं ब्रेड एंड चाय बड़ा लग रहा था पिछले दिन भी खाया था तो मैंने बुले यह जंजट मॉर्निंग का जंजट ठीक कर देता यह ब्रेड अदरवाइस कुछ बनाओ उ तो बेस्ट है एंड तो हम अभी अपना ब्रेक्वास्ट कर लेते हैं एंड उसके बाद आइल मीट यू अनादर ड़ी नौट दे सेम ड़ी तो अभी अभी सबजे हैं एंड सब्जियों में भी थोड़े बहुत कुछ हो सबता है इसलिए मैंने इनको भोला कि मास्क लगा ल सब्सक्राइब करते हैं तो थोड़ी देर नमो का इंड हल्दी में आप सोफ कर दो 15 मिनिट या आदा गंटा और उसके बाद आप उसको अच्छी से दोके अलग से रखो लेकिन वेश्टेबिल जहाता कि आप नॉमली रख दो क्योंकि धोके रखने खरा हो जाते हैं और कु जो भी उसमें कुछ रहता है वो सब निकल जाता है लेकिन मास लगा के आप सारे प्रिकॉशन लेते हो है सब जो को सौट कीजिए थो थोड़ा बचा है वो कर लेते हैं जैसे कि आप देख रहे हो हम यहां पर वेश्टेबल को सौट कर रहे हैं और आजकल आजकल क्या पिछले अब तो डेट साल मान लिजिए जब से कोविड नाइंटीन आ चुका है तब से मताब बीच में स्टार्टिंग में प्रिकॉशन बहुत जादा हो गए थे लेकिन फि पर पार्शल लॉगडाउन है कहीं कहीं पर फुल लॉगडाउन है लेकिन अगर हर कोई बहुत जादा रिस्पॉंसबुल हो के मास्क को मेंटेन करते हुए अपने आपको सानिटाइज करके रखता तो यह केसे बढ़ते हैं क्योंकि लोगों ने इसको बहुत कैशली लिया इसलिए केसे जो है इत्ते जादा बढ़ चुके हैं and it is very important कि आप हमेशा थोड़ा ओगनाईज रहो अगर आप ओगनाईज रहते हो अगर आपके घर में अभी जैसे कोविट के केसे होंगे तो अगर आपके किसी घर में दूसरे इंसान को खानावाना बनाना पड़े या अगर आपके घर में joint family में हो तो manage करना बहुत difficult हो जाता है क्योंकि चीजे अगर organize नहीं रहेगी जगा पे नहीं मिलेगी तो सामने वाला इंसान पारिशान हो जाएगा तो organization एक चीज है बट उसके फाइदे अनेक है तो life में बहुत planned रहना, pre-planned रहना and organized रहना भी बहुत ज़रूरी है, everything is interlinked, so hope आप मेरा point समझ चुके होंगे, so पूरे vegetables और यह जो आप समान देख रहे हो ऊपर, क्योंकि रोबोट जब रोच गूमता है नीचे तो उपर रखना पड़ता है, तो रात को में उपर रख देती हूं, इसलिए हो ऐसा रहता है, and एक वर्फिस दिख इसलिए था, I organize like this, so carrot है, सारे vegetables लिये, bangan, tomato, and all of ridge में नहीं रखने है चाहे बोलते हैं, but मैं रखते हूं, बहार रखने से किया उसमें चोच आने लग जाती है, and here are bindi, this is skundru, and इसमें धनिया है, इसमें अधरक है, इसमें निम्बु है, so यह अगर खुला रखते हैं, निम अधर फ्रूट्स भी लेखते हैं, तो फ्रिज तो पूरा अउगनाईज ही है, and this is हरी मिर्ची जो अभी जिसकी ओपर की थुट्डिया निकाल के रखे, this is beans, and उसके अलावा, these are lassi package, तो अभी जादा से जादा पीनी चाहें, जतना जादा आपने आपको हाईडेटर रखे हैं, अच्छी तरह, so, kiwi and all, orange, apple, banana, and अंगुर, ये सारे कुछ है, बनाना है, तो रेंडी तीम, पदे दिया हैं, तो मेरे हजबन ही पुरी हेल्प कर रहे हैं, अभी मेरी, अभी घर में ही है, lockdown है, तो एक दुसरे की help करेंगे, तो असानी से काम हो सकता है, पूरा अकेली कर है, मतलब हमेशा तो अखेली किया है, बट जो हजबन लोग आफिस चल जाते हैं, तब हम लोग कर सकते हैं, लेकिन जो घर में ही रहते हैं, तो मुझकल लगता है, तो मैं बोलूँ कि आप घर में भी, जब मिलके वेजटेबल का काम आपने किया हो, उसके बाद मास्क लगा हैं, दूसरे हो अगर बारिश आ रहे हैं, कभी-कभी आजकल बारिश भी आ रहे हैं, तो जो वेस्टेबल बालकनी में रखे होते हैं, वो गीले भी हो रहे हैं, तो तो यहाँ प्राबल्म, उसके वएसे आप आने के बाद उनको रख दो, और वेल कोकिग, आप आने के हैं, तो यहाँ रहे हैं, तो अभी यहाँ पे रेसिपी बना शुरू हो चुकी है, साइड में चाय भी रखी हुई है, मतलब थोड़ी सी बची हुए, इसले वो केडली वहाँ पे रखी हुई है, और बीश की करी है, वो बनाने वाले हैं, अल्थो आम नाट शेरिंग रेसि जब मैं आगे के वीडियोस पोस्ट करूंगी, तो आई विल शेर, आइधिंग पहले तो शेर करके रखा होगा, बट री पोस्ट करने में भी कोई हर्जाई नहीं है, हर दिन नए नए लोग देखते रहते हैं, बेशे पुराने लोग भी देखें, तो रेसिपी देखने से तो अपने, मतलब जो रेगलर स्टाइल में बनाते हैं, उसके अलाबा दूसरे स्टाइल में फॉलो कर सकते हैं, आपके जो वीडियोस होंगे, आपको सब में मेरे पती जी हाजिर मिलेंगे, बिकॉज बोलते हैं ना, किसी काम को करने के लिए, या किसी चीज को सीखने के ल तो वो बोलते हैं ना, situation आने चाहिए, तो अभी situation ऐसी है, कि लोगों को एक दूसरे की importance पता लग रही है, और बाहर जो सिती है, जैसे मैं repeatedly बता रही हूँ, उससे, मतलब, automatically, जो senses है कुछ जादा ही काम कर रहे हैं, तो it is very important कि आपके घर में हर किसी को खाना बनाना आता हो, ताके अगर जैसे मैंने पहले वीडियोस में भी बोला है, कोई problem हो, अभी करोना सीजन में भी नहीं, otherwise भी कभी आपकी wife बिमार है, या कोई बिमार है, तो आप जो है, एकदम बे सहारा feel ना करें, अगर आपको आता है, तो चलो हम भी manage कर सकते हैं वाली feeling होनी चाहिए, and करो करोना में यहां पर मैं आपको एक tip देना चाहूंगे, जो मैंने अभी तक शायद बहुत लोग को बता भी दिया है, आप चाहे घर में हो, चाहे बाहर हो, अगर आप बाहर से भी आते हो, या आपने इस तरह से vegetables भी लिये हैं, तो आप mask तो यूज़ करो, घर में भी use करो, उसके अलावा, आप जब भी अपना खुद का हाथ अपने face पे touch करने वाले हो, तो यू make sure कि आपने अपने हाथ उससे पहले sanitize करे हुएं, because करोना जो फैलता है, दूसरे के हाथ आपके मूँपे नहीं लगते हैं, उनके चुए आइटम को आप चुके, अपने मूँपे ज आपके हाथ पका sanitize रहें, क्योंकि अगर आपके हाथों में नहीं होगा, तो आपकी बॉड़ी में किसी हालत में वो पहुची नहीं सकता है, जब आप बाहर से आते हैं घर में, अपने चेहरे को चुने से पहले, चाहे आप क्रीम पॉडर रगाने वाले हो, या नहाने वाल पहलता है, आप जब अपने हाथों से अपने चेहरे को चूते हो, और आपके जो ओर्गन को टच करते हो फेस के, तभी फैलता है, तो मुझे लगा ये बताना जरूरी है, and repeatedly I am telling this, because this will save many lives, and अगर आपके पास भी कोई information है, जो लोगों के साथ शेर करने से उनकी help हो सकती है, तो do share me that in the comment section, because जिस तरह से अभी help कर सकते हैं हम लोगों की, उस तरह से जरूर कीजेगा, अगर आपके neighbors में किसी को आ जाता है, अगर उनके घर में कोई खाना बनाने वाला नहीं है, तो कम से काम आप पका के उनको दे सकते हैं, इत्ता से तो करी सकते हैं हम लोग, so छोटी देंस की करी बन चुकी है, दही मस्ट है अभी इस सीजन में, खटा खाना आपको बहुत ज़रूरी है, जलो खटे आम खाने के लिए नहीं बोले है, खाना बहुत ज़रूरी है, तो मेंटेन करते रहिए, अपने आपको फिट रखिए, मैं मिलती है अपने नेक्स वीडियो म बाई बाई प्राइए